भाइयों, Adipurush देखी हमने, गजब, बजाओ ताली। सबसे पहले comment में जय श्री राम जरूर लिखिए और ऐसे ही रिव्यू देखने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। भाइयों, बचपन से हम रामानंद सागर जी की रामायण देखते आए हैं और रामायण से हमारे इमोशन जुड़े हैं। तो बात करते हैं Adipurush मूवी की, मॉडर्न जमाने की मॉडर्न रामायण। हाँ भाई, तो मुझे इस पिक्चर में अच्छा क्या लगा? सबसे पहले मूवी के सॉन्ग्स और ओम राउत का डायरेक्शन। स्टोरी की बात करें तो स्टोरी सबको पता है, इसलिए मेकर्स ने स्टोरी बहुत फास्ट दिखाई है। बात करें वीएफएक्स और सीजीआई की, जिस कारण लोगों ने ट्रेलर को बहुत ट्रोल किया था। तो मूवी के शुरुआत में वीएफएक्स थोड़े अच्छे लगे, लेकिन बाद में वीएफएक्स की क्वालिटी बहुत खराब दिखाई गई है और सीजीआई कैरेक्टर देखकर एकदम कार्टून मूवी लग रही थी कि भाई ये क्या बना दिया। तो बात करें Adipurush के कास्टिंग की, तो कास्टिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। कोई भी अपने कैरेक्टर को ऐसे पकड़ नहीं पाया। Prabhas भगवान राम के रोल में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे। पूरी मूवी में Prabhas के फेस पे ऐसी प्रसन्नता, फ्रेशनेस बिल्कुल भी दिखाई नहीं दी। उन्हें भगवान राम का रोल करने के लिए अच्छा मौका था, लेकिन वो अभी भी बाहुबली के रोल में ही घुसे हुए हैं। और मेकर्स ने रावण और उसकी फैमिली को एकदम मॉडर्न तरीके से दिखाया है। उनके हेयर स्टाइल, उनकी स्पाइक एकदम मॉडर्न। एक सीन में रावण के सर के ऊपर सर दिखाए गए हैं। लगता है मेकर्स ने रील्स के लिए ये सब बनाया होगा। और फिल्म में रावण की लंका पूरी कोयले की दिखाई दे रही है, एकदम फैक्ट्री जैसी। और बात करें डायलॉग की, तो कुछ सीन में बहुत अच्छे डायलॉग थे, एकदम एपिक। और कुछ सीन में एकदम भाषा चेंज हो गई, जैसे कि एक डायलॉग है, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग तेरे बाप की और जलेबी भी तेरे बाप की। दोस्तों, ऐसे डायलॉग मूवी में थे और ये डायलॉग हनुमान जी का है, ये अच्छा नहीं लगा। वैसे मूवी बिल्कुल भी बोर नहीं हुई। मूवी में ऐसे भी सीन्स है जो बहुत अच्छे हैं। तो जिन्होंने Adipurush देखी है वो comment में जरूर बताएं कि आपको Adipurush कैसी लगी, और जिन्होंने नहीं देखी वो Adipurush देखने के बाद comment में जरूर बताएं कि उनको भी Adipurush कैसी लगी। तो ऐसे ही रिव्यू देखने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री राम, जय हिंद।